नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Tyagi एडवोकेट आपका अपने चैनल एडवोकेट अनप्लग्ड पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऑर्डर के बारे में, जो कि section two sub section 14 of CPC यानी Civil Procedure Code के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों, उसकी डेफिनेशन के हिसाब से order is a formal expression of a decision of a civil court which is not a decree. मतलब वह ऑर्डर ऑर्डर जो है बेसिकली वह डिसीजन है कोर्ट का जो कि डिक्री नहीं है। अब डिक्री के बारे में हम पिछले वीडियो में काफ़ी एक्सटेंसिवली देख चुके हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उस वीडियो को भी देख लें। तो दोस्तों, जैसा कि डेफिनेशन में लिखा है कि वह ऑर्डर ऑर्डर वह होता है डिसीजन कोर्ट का जो कि डिक्री नहीं है। एक केस के अंदर, एक सूट के अंदर सिर्फ एक ही डिक्री पास होती है, लेकिन कई सारे ऑर्डर पास हो सकते हैं। जैसे कि मेंटेनेबल मेंटेनेबल है या नहीं है, आ, केस जो है आपका मेंटेनेबल है या नहीं है, लोकस स्टैंडा या उस आदमी का केस को फाइल करने का है या नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके के काफ़ी सारी एप्लीकेशन है, कोर्ट डिसाइड करता है। तो सारे के सारे जो हैं वह डिसीजन जो हैं वह सारे के सारे ऑर्डर हैं, लेकिन वह डिक्री नहीं है। इसको एक एग्जाम्पल से सम, समझते हैं। सपोज़ करिए एक भाई और बहन है, जिसमें बहन शादीशुदा है और उनके हस्बैंड की और उनके फादर की डेथ हो चुकी है। तो जो लड़की का हस्बैंड है वह भाई पे पार्टीशन का सूट फाइल करता है। तो दोस्तों, इसमें कई सारे इश्यूज़ हैं कि भाई बहन भाई हैं तो यह केस तो सिर्फ बहन को फाइल करना चाहिए, तो ये सूट मेंटेनेबल है या नहीं है। उसके पति ने, हस्बैंड ने केस फाइल किया है तो उसका लोकस क्या है केस फाइल करने का। तो ये कई सारे इश्यूज़ कोर्ट डिसाइड करता है और उन पे ऑर्डर करता है। तो वह सारे के सारे डिसीजन तो हैं कोर्ट के, लेकिन वह डिक्री नहीं है, क्योंकि वह कंक्लूसिवली जो है पार्टीज़ की राइट को डिसाइड नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों, एक केस के अंदर काफ़ी सारे ऑर्डर हो सकते हैं, लेकिन डिक्री जो है उसमें सिर्फ एक ही होगी। तो यही सब कुछ ऑर्डर के बारे में दिया हुआ है। दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो मैं आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी आगे और वीडियोस बनाने की हिम्मत मिले। धन्यवाद।